Hello friends, welcome back to my channel. तो आज के इस वीडियो में बहुत ही खूबसूरत सा पफ स्लीव आप सभी के साथ शेयर करेंगे, जो कि देखने में बहुत ही ब्यूटीफुल है, बहुत ही प्रीटी है। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले इसका पट्टी मेजरमेंट करेंगे। इसको लंबाई ली है पंद्रह इंच, इसको चौड़ाई है फाइव इंच। अब इसको हम रखेंगे नीचे के ओर और इस लाइनिंग को रखेंगे ऊपर के साइड और यहाँ पर सीधा इसे हाफ इंच मार्जिन छोड़ते हुए स्टिचिंग कर लेंगे। तो हमें दोनों साइड ही हाफ इंच मार्जिन छोड़ते हुए स्टिचिंग कर लेनी है। तो देखिए फ्रेंड्स, एक साइड हमने इसे स्टिचिंग कर ली है, धागा को कट करेंगे। अब दूसरे साइड में भी इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर दोनों साइड ही हमने यहाँ पर इसको स्टिचिंग कर ली है। अब उप, दो उल्टा साइड करते हुए से इसे पलट लेंगे। तो अब पलट लेने के बाद इसे अच्छे से सेट करेंगे। तो ऐसे ही अच्छे से सेट कर लेनी है। अब सेट करने के बाद इसको हम स्टिचिंग करके अच्छे से फिक्स कर लेंगे। तो ऐसे ही थोड़ी सी मार्जिन छोड़, मार्जिन नहीं छोड़ना है, थोड़ी सी छोड़ना है, लगभग वन सूत के करीब छोड़ देनी है और इसे चारों ओर अच्छे से स्टिचिंग कर लेंगे। और यहाँ पर अच्छे से प्रेस करते हुए बाहर के तरफ निकालेंगे। जो हमारा अंदर के तरफ अगर रह जाती है तो वो मिडिल में काफ़ी गहराई हो जाती है, तो इसके लिए अच्छे से इसे निकालना बहुत ज़रूरी है। आप अगर चाहो तो प्रेस भी कर सकते हो। तो देखिए यहाँ पर ऊपर के साइड, नीचे के साइड हमने तैयार कर ली है, ऊपर वाला हिस्सा तैयार करेंगे। तो इसको फैब्रिक हमने डबल फोल्ड में ली है और इसका लंबाई है अठारह इंच, इसका चौड़ाई ली है एट पॉइंट फाइव इंच। अब यहाँ से हमें थ्री इंच पर एक मार्क लगानी है और यहाँ पर हम कटिंग कर लेंगे। तो ऐसे ही घुमाते हुए इसे शेप देंगे। उसके बाद यहाँ से सेवन इंच पर एक छोटा सा मार्क लगाएंगे और यहाँ से इसे कटिंग कर लेंगे। अब कट हो चुकी है। यहाँ पर मिडिल पे भी एक छोटा सा कट लगा देंगे। इसके बाद इसको स्टिचिंग करना स्टार्ट कर देंगे। तो ऐसे ही वन साइड फोल्ड करते हुए इसे स्टिचिंग करना स्टार्ट कर देते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर इसे स्टिचिंग करना स्टार्ट कर दी है, स्टिचिंग कर भी ली है। उसके बाद यहाँ पर अच्छे से सेट कर लेंगे। तो देखिए यहाँ पर इसे सेट कर ली है। अब दूसरे साइड में भी सेम प्रोसेस फॉलो करते हुए इसे भी स्टिचिंग कर लेंगे।
तो हमने दूसरे साइड में भी इसे अच्छे से प्रेस करते हुए स्टिचिंग कर ली है। अब दोनों ही साइड पक्का करते हुए स्टिचिंग कर लेंगे। ऊपर के साइड में भी इसे स्टिचिंग करने के लिए पहले सेट करेंगे, उसके बाद यहाँ पर भी इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने एक साइड सेट कर ली है और इसे थोड़ी सी गोलाई में शेप देते हुए इस डिज़ाइन को हम स्टिचिंग करेंगे। तो कम्प्लीटली इसे स्टिचिंग करके तैयार कर ली है। बची हुई फैब्रिक को करेंगे कट और कट करने के बाद इसको हम तैयार कर लेते हैं। धागा वगैरह कट करने के बाद अच्छे से इसे सेट करेंगे। उसके बाद नीचे वाला हिस्सा जो हमने पट्टी तैयार की थी वो यहाँ पर बिठाते हुए इसे स्टिचिंग करेंगे। तो ऐसे ही ऊपर के साइड रखेंगे इस पट्टी को और यहाँ पर सीधा ही इसे स्टिचिंग कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर स्टिचिंग हो चुकी है। अब यहाँ पर डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए इसको हम तैयार करते हैं। तो पहले हम बची हुई फैब्रिक को कट कर देंगे, इसके बाद यहाँ पर डिज़ाइन क्रिएट करेंगे। तो इसके लंबाई डेढ़ इंच है और इसके चौड़ाई ली है पंद्रह इंच। और ऐसे ही आपको आप अगर ज़्यादा भी चौड़ा में फैब्रिक ले सकते हो, लगभग डेढ़ से ढाई इंच तक ले सकते हो। तो ऐसे ही घुमाते हुए इस फ्लावर को तैयार करेंगे। काफ़ी आसान है गुलाब के फूल बनाना, ऐसे तरीके से आप भी बना पाएंगे। अगर थोड़ी सी प्रैक्टिस कर लेते हैं तो काफ़ी अच्छे से इस गुलाब फूल बना सकते हैं और कोई भी ड्रेस में, कोई भी डी आई वाई में कुछ भी बना सकते हैं, बहुत ही सुंदर लगेंगे। आप इसको ज़रूर प्रैक्टिस करें और ये काफ़ी खूबसूरत सूरत चीज़ों में आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर हम इस रोज़ को तैयार करके कंप्लीट कर ली है और यहाँ पर धागा और सुई के मदद से अच्छे से नोट लगा के इसे पक्का कर लेते हैं। तो देखिए इसको पक्का करने के बाद इस धागा को कट करेंगे और यहाँ पर जो बची हुई फैब्रिक है उसे भी कट करके निकाल देंगे। तो देखिए कितना खूबसूरत सा फ्लावर बन के तैयार हो चुकी थे। हमें और भी चाहिए होगा तो यहाँ पर हम चार चार फ्लावर फ्लावर यूज़ करेंगे। तो पहले हम इसको मेजरमेंट कर लेते हैं, मिडिल पे एक मार्क लगा लेते हैं, उसके बाद ही यहाँ पर इसको लगाना स्टार्ट करेंगे।
तो ऐसे ही पहले हम इस फ्लावर को लगाएंगे, नीचे के ओर से इसे लगाना स्टार्ट करनी है और यहाँ पर अच्छे से पक्का करते हुए इसे लगा लेनी है। तो यहाँ पर लगा रही हूँ, थोड़ी सी बड़ी वाली बीड्स है और यहाँ पर अच्छे से पक्का करते हुए सेट कर लेंगे और नीचे के ओर नोट लगा देंगे। ऐसे ही आपको हर एक फ्लावर को यहाँ पर लगा लेनी होंगे। तो देखिए यहाँ पर फ्लावर लगा के तैयार कर लिया। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो के LIKE करना, चैनल के अभी तक भी Subscribe नहीं किए तो चैनल के Subscribe कीजिएगा, बेल नोटिफिकेशन जरूर से प्रेस करना, जब भी हम नए नए वीडियो अपलोड करेंगे सबसे पहले मिले आपको।